रहेगी हमारी मिनिमम जेड डी। अब तो तुम्हें ऐसी चेंज करना होगा, आ गया होगा सीधा। तो मिनिमम जेड डी क्या बन जाएगा ये? Minus three W one minus two W two. और इसकी जो इनइक्वेशंस बनेंगी, कॉन्स्टेंट्स होंगे, वो होंगे minus W one minus W two, ये बनेंगे ना इसमें, और greater than equal to four, और इसी तरीके से minus W one plus W two greater than equal to two. ठीक है, अब इसे कंप्लीट करेंगे हम, तो मैग इसे मिनिमम जेड डी को मैक्सिमम लिखेंगे, maximum Z D dash equal to क्या होगा ये, देखो ये तो मिनिमम तो हम यूज़ करेंगे नहीं उसके लिए, तो मैक्सिमम में चेंज करते हैं इसे, तो मैक्सिमम जेड डी डैश कितना हो जाएगा ये, माइनस से मल्टीप्लाई कर लेंगे माइनस वन से, तो थ्री डब्लू वन प्लस, हाँ, और पहले तो वैसे हमें वो लिखना चाहिए था, इनकी कॉन्स्टेंट्स को लिखेंगे पहले, तो कॉन्स्टेंट्स लिखेंगे तो क्या जाएँगे, minus W one
Plus two W minus
minus W two
minus W three
minus W three, क्योंकि इसमें ग्रेटर देन है ये। अच्छा, और प्लस, अच्छा ये इक्वल टू फोर तो ये आ गया, ऐसे दूसरे वाला भी लिख लेंगे हम, W one plus W two minus W four equal to two.
minus minus W
लेकिन अब इसमें हमें आर्टिफिशियल वेरिएबल ऐड करने होंगे, तो इसमें तो हम डब्लू ए वन कर लेंगे और इसमें डब्लू ए टू कर लेंगे। ठीक है, ये हमने आर्टिफिशियल वेरिएबल ऐड कर लिए इसमें, और फिर हम इसकी इक्वेशन बनाएँगे और इसमें डब्लू वन डब्लू टू को जीरो लेंगे, तो डब्लू थ्री की वैल्यू माइनस में आती थी, ठीक है, तो इसे भी हम जीरो ले लेंगे, तो W A one W A two की वैल्यू फोर और टू निकल के आ जाएँगी। यही हमारे बेसिक वेरिएबल होंगे। अब इसे आगे सोल्व करते हैं जब हम टेबल बनाते हैं इसकी। तो देखो इसकी टेबल हमने बना ली, ठीक है, और टेबल तो एज it is जैसे हमने पहले उसमें पढ़ी थी उसी तरीके से है, वैसे ही सोल्व करना है। मैक्सिमम डेल्टा जे निकाल लेंगे और इन्हें, और फिर मैं लास्ट में बताता हूँ। तो last simplex table, no delta J is greater than zero and a non zero artificial variable appear in the basis. तो आर्टिफिशियल वेरिएबल अभी भी आ रहे हैं और ये हमारे एक वेरिएबल अभी नहीं हटा है। The dual problem does not possess any optimum basic feasible solution, तो इसका कोई बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन नहीं है। तो ये तो हमारा हो जाता है। देखो दूसरा एग्जाम्पल है उसी तरीके का, और इसमें भी हम ऐसे ही इसको मैक्सिमम जेड डी डैश और इसके वेरिएबल कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, ये हमने टेबल बना ली इसमें दूसरे में, और फिर हमने लास्ट में पहुँच गए, इसमें भी डेल्टा जे सब जो है वो less than equal to zero आ रहे हैं, तो ऑप्टिमल सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है। अच्छा, इसमें आर्टिफिशियल वेरिएबल भी नहीं थे, है ना, तो इसका सॉल्यूशन निकल के आ गया ये हमारा। और सॉल्यूशन क्या क्या आ रहे हैं इसके निकल के हमारे, X one भाई W one equal to three और बाकी हमारे और W two equal to zero W three equal to zero W four equal to two और मिनिमम जेड डी से हमने निकाल लिया, ये हमारा टेन आ गया।
X one equals to
तो अब यहाँ देखो ये सॉल्यूशन मैं बताना चाह रहा था निकालने के लिए कि इसी से ही हमारा प्राइमल का सॉल्यूशन भी निकल जाता है। और प्राइमल का जो सॉल्यूशन है एक्स वन दो वेरिएबल थे ना इसमें एक्स वन और एक्स टू तो एक्स वन की वैल्यू निकलेगी माइनस डेल्टा फाइव से और एक्स टू की वैल्यू निकलेगी माइनस डेल्टा सिक्स से, यानी कि ड्यूअल से ही हम प्राइमल का भी सॉल्यूशन फाइंड कर सकते हैं। ठीक है ना? कभी कभी आ जाता है और ये पूछ भी लेता है, ये एक, एक, एक नंबर क्वेश्चन में पूछ लेता है कि अगर हमें बेसिक सॉल्यूशन प्राइमल का निकालना हो तो ड्यूअल से कैसे निकालते हैं, किस डेल्टा जे से निकलता है जाके। तो डब्लू वन डब्लू सिक्स, तो इसमें जो बेसिक वेरी हमने जो अलग से वेरिएबल लिए थे डब्लू फाइव डब्लू सिक्स, उनके डेल्टा फाइव और डेल्टा सिक्स जो है इसके सॉल्यूशन कहलाते हैं एक्स वन और एक्स टू के। तो मैक्सिमम जेड डी टेन आ गया और एक्स वन हमारा फोर और x two equal to one.